अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका इस्तकबाल है Amreen's Kitchen पर और इस बार हम एक बार किचन के लिए बहुत ही अच्छी चीज़ लेके आए हैं, जो कि है लकड़ी का बूट फ्रेम, जो कि हमने एमा meesho से मंगाया है। फ्लिपकार्ट पे इसकी कीमत तकरीबन चौदह सौ रुपये है, meesho से हमें छः सौ रुपये में मिल गया है। और देख सकते हैं आप, ये फ्रेम बहुत अच्छी पैकिंग में आया है। और सबसे अच्छी खासियत इसकी ये है कि जैसे जिन किचनों में या जिन जगहों पे घरों में जगह नहीं होती है बॉक्सेस वगैरह रखने के लिए और अलमारी नहीं होती हैं और किचन का काम बहुत महंगा होता है आजकल, आप जानते हैं, तो ये बहुत ही अच्छा साधन है उन लोगों के लिए। बहुत ही इजी तौर पे आप इस फ्रेम को घर में खुद असेंबल कर सकते हैं अगर थोड़ा सा पेचकस वगैरह चलाना जानते हैं तो। ये जल्दी से हम पैकिंग खोल लेते हैं। इसकी पैकिंग खोलने के बाद हम इसमें देखते हैं और एंड में बताएंगे भी आपको कितना बड़ा साइज़ है, क्योंकि लोग बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन रहते हैं साइज़ को लेके। तकरीबन इसमें आठ, सात या आठ इंच की एक रेक होती है, जिसमें आराम से इजीली आप अपने मसाले वगैरह, स्पाइसेस वगैरह के बॉक्सेस को रख सकते हैं। तो ये पिन्नी के अंदर अच्छी तरीके से थर्माकोल से रेप होकर आया है और इसमें प्लास्टिक का भी ऑप्शन आता है, बट प्लास्टिक का हमने इसलिए नहीं मंगाया, थोड़ा सस्ता था कि उसको टूटने वगैरह का ज़्यादा ही वो रहता चक्कर, तो इसलिए हमने मंगाया बूट का, जो कि बूट थोड़ा मजबूत भी होता है और इजीली पॉलिश वगैरह भी कर सकते हैं। तो ये देख सकते हैं आप, ये टांगने के लिए इसमें रकीलें दी गई हैं। बीच में जो खाने दिए गए इनमें आपकी रेक बनेगी, यानी कि बीच वाले तख्ते लगेंगे और ये दोनों पोर्शन जो रहेंगे आपके, ये ऊपर नीचे के रहेंगे। और इनमें साइड में एक होल दोनों तरफ दिया हुआ है, जो कि दीवार में आप ड्रिल मशीन की मदद से थोड़े से छेद करके दो और इसको इजीली आप इसे असेंबल कर सकते हैं, टांग सकते हैं। और सबसे अच्छी बात इसमें यह है कि बिल्कुल इजीली असेंबल हो जाता है, इसमें ऐसी कोई टेक्निकल चीज़ नहीं चाहिए। बाकायदा इसमें स्क्रू के छेद दिए हुए हैं और अंदर बॉक्स के अंदर स्क्रू का पैकेट आता है, इसे फेंक मत देना, क्योंकि मैंने भी सोचा था इसमें बॉक्स में शायद स्क्रू नहीं है, बाद में देखा तो इसके अंदर स्क्रू का पूरा पैकेट था, इससे ये असेंबल होएगा। तो चलिए हम जल्दी से इसे शुरू करते हैं असेंबलिंग। ये देखिए हम असेंबल करने जा रहे हैं। ये फ्रेम जो मंगाया था किचन का, सबसे पहले इनकी पट्टियाँ इस प्रकार होंगी, दो होंगी खांचे वाली, जैसे ये खांचे वाली है, ठीक है। और इसमें ये साइड में ये लगा हुआ कील से टांगने के लिए दीवार पे, तो ये पॉइंट दोनों ऊपर रखने हैं एक ही तरफ, ठीक है, इस तरीके से। बाकी ये इसमें बीच के खांचे में इन पट्टियों में ये छेद देख सकते हैं आप, ये और हैं, इन पे ये कसी जाएंगी ऐसे यहाँ रख के। और बाकी इसमें ये स्क्रू के पेच निकलते हैं, ये पूरा सेट इसके साथ आता है। ये दीवार में लगेंगी दो गुल्लियाँ, बाकी सारी फ्रेम में लगेंगी ये ब्लैक वाली। अभी किस तरीके से असेंबल होंगी ये हम आपको दिखाते हैं चलकर। ये देखिए, ये दोनों छेद हैं, ये इससे मिलेंगे इस तरीके से और यहाँ पर स्क्रू लगेंगे। और दूसरे ये छेद हैं, ये इस तरफ आएंगे, ये यहाँ लग जाएंगे। इस तरीके से ये फ्रेम बनना शुरू होगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पर कीले लगाते हैं, फिर बाकी और असेंबल करके दिखाते हैं आपको।
ये देखिए एक तरफ के हमने सारे पेच कस लिए हैं, यहाँ से लेके यहाँ तक दो दो चार दो छः दो आठ, ठीक है, और बीच में सारी पट्टियाँ फंसा दी हैं। अब इसी तरीके से दूसरी साइड के कसे जाएंगे पेच, यहाँ के कसने हैं और यहाँ के कसने के बाद सारे पेच फिर आपका आएगा दीवार पे कसने का, या आप रखना चाहते हो तो यहाँ रखना है, ठीक है। यहाँ पर सारे पेच कसे जाएंगे। ये देखिए हमारा फ्रेम, ये देखिए हमारा फ्रेम लग के तैयार है। ये हमने दीवार में छेद करके ड्रिल मशीन से नाप के और इसे लगा दिया। अब बहुत सौ का ऑनलाइन लेने में ये कंफ्यूजन देता है कि इसके खाने कितने बड़े हैं, कितने बड़ा डब्बा आएगा, और उस पर कोई कैलकुलेशन भी साफ तरीके से नहीं होती है। तो मैं बता देता हूँ कि आपको कितना साइज है ये और कितना आपका सामान इसमें आ जाएगा। तो सिंपल सा हम उंगली से नाप लेते हैं। ये मान लीजिए आप देख सकते हैं ये तीन इंच है, ठीक है, और लगभग तीन इंच ही है, छः इंच का एक खाना आप मान सकते हो आराम से। छः छः इंच का ये पूरा खाना है आपका, आराम से इसमें बहुत सारा सामान आ जाएगा, बड़े बॉक्सेस भी आ जाएंगे, तो आप ले सकते हैं। बस लगाने में थोड़ी मेहनत लगेगी, वरना चीज़ सही है और आपकी स्पेस भी बचाएगा और चीज़ को मैनेजमेंट भी कर सकते हैं। ये हमने meesho से ख़रीदा था, जो करीबन आप ऐसा पड़ा था हमें पाँच सौ साढ़े पाँच सौ रुपये के करीब। बाकी फ्लिपकार्ट पे ये बहुत महंगा है, ग्यारह बारह सौ रुपये का है। तो बजाय फ्लिपकार्ट के आप यहाँ से लें, पूरा लकड़ी में, इसमें प्लास्टिक वाला भी आता है तो प्लास्टिक वाला भी आप ले सकते हैं, बट वो उसकी क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है। तो बने रहिए हमारी वीडियो में Amreen's Kitchen पर, और फिर हम नेक्स्ट टाइम एक और प्रोडक्ट का रिव्यू करेंगे जो हमने मंगाया था, वो बहुत ही घटिया निकला। आप लोग उससे ना मंगाएं। तो हमारे चैनल को सपोर्ट करिए, सब्सक्राइब करिए और दूसरों तक वीडियो शेयर करिए। प्रोडक्ट खरीदना हो तो लिंक भी दे देंगे डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से खरीद सकते हैं।